जैश्री काल भहरव आप सभी को मेरा साधर परणाम हड़े सेनमन आज इस वीडियो में आप सभी के समख्ष अपने अगोरपंत के साधना काल में जो अलग अलग परकार की साधना है मैंने करी हुई है उसमें से एक महत्पूंड साधना जिसके विशे पे पहले भी चर्चा करी हुई है एक वीडियो में उस साधना की अगोरपंत में जिस परकार से मैंने साधना करी थी उस साधना के जो अनभव थे उस अनभवों को मैं इस वीडियो में साजा करने का प्रयास कर रहा हूँ ये साधना करने पर साजनी के बहुत अग्र रूप की इसमें मल इत्यादी तामसिक पूर्ण तामसिक रूप से उनकी उपासना की जाती है उनकी साधना की जाती है जिस प्रकार से अगोरी करते हैं उस समय पूर्ण रूप से एक शमशानी साधक एक तामसिक साधक के रूप में पूरे अगोरी के रूप में उस साधना काल में अपने जीवन को विदीद कर रहा था और उस समय की ये कनप साचनी की अगोर उमारगी की साधना इतनी दुरगम इतनी कठन इतनी ज़्यादा खतरनाक थी कि मैं कई बार मृत्यों के मुक्ष से निकल के आया हूँ मृत्यों साक्षात आपके जीवन तरहते हुए क्या होती है किसी भी नीच शक्ती में ये मुझे उस समय अभास हुआ मैंने तीनों प्रकार की कनप साचनी की साधना उको किया हुआ है उसके दुश्प्रभावावां को भी बहुत गहराई से देखा हुआ है संसारेक जीवन में रहते हुए ग्रहेस्थ लोग जो संसार में रहते हैं या घरों में रहते हैं उनको इस परकार की साधना नहीं करनी चाहिए अगर यह करते हैं तो उनके जीवन पे बहुत ज़्यादा दुश्वरभाव आता है और मक्य रूप से जो अगोर की साधना है और अगोर की मक्य रूप से जो अगर आपने घर पार नहीं छूड़ा है, अगर आपने अपना कुल नहीं छूड़ा है, ये आपके घर पर भी दुश्टभाव डालती है, ये बात काफी पुरानी है, उस समय मुझे हर प्रकार की साधनाओं को करने का हर प्रकार की साधनाओं से गुजर के आगे आने का एक भाव था कि कोई भी साधना ऐसी ना छूटे जिसका मोहो कभी बना रहे, और इतना ज़्यादा किताबों में लिखा हुआ है, इतना ज़्यादा इसका प्रचलन है कि किसी भी साधक का भीतर से मोह बना ही रहता है कि ये किस बरकार की साधनाओं कुछ डराबने अनभावों को पढ़के साधक एक बार ठिटक तो जाता है कि चलो ठीकर नहीं करेंगे नहीं कुछ जड़बर ना हो जाए, किन्तो मैं हमेशा से ही चुनौतियों को लेने का आदी रहा हूँ, जितनी भी मेरी साधना रही है उसमें बहुत सारी साधनाओं को मैंने बहुत एक्स्ट्रीम जजाकी किया है, जिसमें मैंने अपने स्वयम के शरीर को भी छौक दिया ह कि मुझे इसकी भी आवशकता नहीं है, ऐसी बहुत गहरी गहरी साधनाओं जिसमें नीच योनी से लेके कुछ देवी देवताओं तक की साधनाओं को मैंने साधविक और तामसिक दोनों परिकार से किया हुआ है, ये काफि प्टानी बात है, बहुत बर्स बीद गए, जब मैं अगहर में था, अनंतनाथ, महाँ पाल नाथ अगहर से मैं अनंतनाथ हुआ था और अनंतनाथ उन्हें एक बात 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 बहुत सारी अगहरी जो किरिया हैं मेरे लिए उपन हो चुकी थी, क्योंकि जब आप अगहर होते हैं तो आगहरी की अगहरी की आदेश से और मेरी साधनाओं को करने की जिद को देखते हुए हमारे गुरुदेव ने ये साधना करने का मुझे अफसर प्रदान करा। इसमें च्छे महीने मैं वहां शंक्षान में पूरे तरीके से अपने आपको समर्पितर के रह रहा था। उसी मद्धिकाल में ही अलग लग बहुत खतरनाक साधनाओं को भी करने का अफसर मिला जिसमें जीवन पर भी संक्षा आ गया था। और मान से किस्ति ऐसी हो गई थी कि जैसे अब इसे व्यवस्थाओं को मैं शायद छेलना पाता ह। जो भी व्यवस्थाएं उस समय में थी चाहे वो संसारिक और आध्यात्मिक जीवन में तारतमता बिठा के आगे चलने के दशाओं या किसी भी एक मारग को चुनने के दशाओं किसे भी जीज में बैलन्स रखना बड़ा मुश्टिन था अगोर में गुरू करपा और इश्ट करपा सर्वो परी में हमेशा मानके चला और जोगी आधेश हुआ उसको आधेश ही मानके चला गरदन उडाने का आधेश हुआ तो तुरन चाकू अधन पे रखती इस प्रकार से दी कोई साधक गुरू के आधेश का पारण करते भी चलता है तो साधनाएं सिद्ध होने के लिए डालाईत रहती है आपको मेहनत करनी के आवस्ति नहीं होती है कि एक सामान में साधक होती है काफी पुरानी बात हो गई है लेकिन जो अनभव है वो आज भी जीवन थैं वो सुगंदे हैं वो दुरगंदे हैं अज भी जीवन थैं उन्हें को आपके साथ साजा करने का एक प्रयास है ताकि सभी साधक अपने साधनाकाल में जो हैं वो अपने अनभावों से तो सीखे ही दूसरे अनभावों से भी सीखें उसी को ही मैं समझदार समझता हूँ जब गुरु आदेश से गुरु आग्या से और इश्ट कृपा से जब मैंने इस मंतर को लिया तो जब प्रधम बार मुझे मंतर मिला वो गुप्त शमझान था सुखा विराना समझान था जो यहां पर चिताय कभी जला करती थी अब वो सुखा था नरजन था इसके आज पास भी कोई गाउं नहीं था उस गाउं में मेरा एक बार जाना हुआ तो उस ये महराष्ट के बॉर्डर की खटना है महराष्ट की बॉर्डर के पास एक ऐसी वीरान जगह है जहां पर लगभग इन चार किलोमेटर एक गाउं से पैदल चल के उसे शमशान में जाय जाता है यहां की धरती भी फटी हुई है फुकिए गड़ी ना कोई खेत है ना कोई घास है इंदम वीराना और घंडर हैं उस इस इस्थान पर मुझे गुर्देव के दौरा आदेश हुआ कि यह सादरा आपको वहां करने होगी उस वीराने शमशान में जो कभी शमशान हुआ करता था इन तो इस समय भी वहां पर शक्तिया जगरत है और जो अच्छे सादक हैं जो जानकारी रखते हैं वो वहां पर जाकर सादना करते अब ऐसी विवस्था जहां पर तिन चार किलोमेटर दूर चारो तरफ कुछ न हो खाने पिने की कोई विवस्था न हो इसी का आना जाने न हो ऐसे स्थान नर्जन स्थान पर जाने से पहले किसी के भी सादक मन में यह आएगा कि मैं वहां कैसे जीवित रहूंगा एक मेरे भीतर एक बार भी भाव भी नहीं आया विचार भी नहीं आया नहीं विचार आया कि हो जाएगा और नहीं विचार आया कि कैसे होगा कुछ बोधे नहीं रहा आदेश हुआ और मैं सरक के अपने आपको वहां पाया मैंने कि मैं यहां पे ख़़ाओं जैसे रात्री में वहां पहुँचने बारा था उसी रात्री वहां पर गाउं में बहुत बड़ा गाउं भी नहीं था आट-दस परिवार ही थे उस गाउं में उस गाउं में अगोरियों की एक तोली महोची हुई थी यसी मुशेश कारणे को करने के लिए और वहीं पर ही भोजन इत्यादी जो वहाँ की देशी मदिरा थी वहाँ का जो तामसिक भोजन है वह इत्यादी सब हम लोग उने जमीन पे बैठके खाया और उसके वाद मुझे आदेश हुआ कि अब आपको निकलना है मैं जानता नहीं था क्योंकि मुझे ये दूपहर में दिखाये गया था दूर से ये उस तरफ रहा उस दिशा में बहुत दूर तो आज सिर्फ उस दिशा को पकड़के रातरी में गरी 11-12 वजे निकल गया काफी दूर पैदल चलने के बाद मुझे जब खेंडार से दूर उससे मुझे दिखाई दिए कि रातरी में अंदर्मा के प्रकाश में हलके हलके जो खेंडार कहीं तिख रहा हूँ उस प्रकार से मुझे दिखाई दिये तो मैं जब वहां पहुँशा तो एक अलग प्रकार की आवाज अलग प्रकार के जानवरों की आवाज पास में ही कहीं कोई नाला सब बह रहा था उसकी वाले की हलके हलकी आवाज जीब जीब से जानवरों की आवाज है मैं वहाँ अकेली और कुछ भी नहीं वहाँ जानबर भी आ सकता था वहाँ कुछ भी हो सकता था लेकिन मैं जब वहाँ पहुँचाता हूँ मुझे इस समझ में नहीं आए मैं कहां बैठों ठूगी एकदम अंधेरा और तूटे-फूटे खंडर कहां चिता जल रही है कहां चिता जलती थी कुछ भी आभास वहाँ पे नहीं हो रहा था जब मैंने आसन लगाने का सोचा तो सोता है ऐसा लगा कि जैसे बहते हुए किसी ने मुझे उस स्थान बैठा दिया जहां वो बैठने का स्थान होना चाहिए था और जब मैं महाँ असन लगा कि मुंबत्ती थी में पास मुंबत्ती जला कि मैंने चाब तरफ जब उस पे दश्टी पात करा तो देखा कि इतने वर्षों पुरानी जगह थी जहां पर रिजदाई जला करती थी उस स्थान पर जो सूखा पन होता है जहां पर लगातार अगली जलने से एक शम्शान का एक सूखे पन का एक वीराने पन का जो भावाता है उस जमीन में वो मुझे बहां दिख रहा थी और मुझे बगल मीषी अपना असन लगा के बैठा थी जो बहां पर बहुत सारी पेतात्माएं बहुत सारी शक्तियां बहुत सारी उबजाएं अलग-अलग दिशाओं में भागती हो दिख रहे हैं जैसे कोई उनके छेतर में जैसे कोई आ गया कि वो परिशान हो कि अगया कि भागो यहां से क्यों आयों यहां पर और इतना हंगाम्ः मच गया कि जैसे जो बहुन था, जो वहां के प्रख्षी थे, जो वहां के केट पतंगे थे, इतना ज्यादा हंगाव मचाने लगे, इतना ज्यादा शोर मचाने लगे, कि ये कोई भी व्यक्ति, सामान भ्यक्ति भी होता तो वो समझ जाता कि यहां शायद बैठना संभाव नहीं होगा, फिर सा यह जैसे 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 चितां में जब लकड़ चटकती है तो ऐसी चट चट आवाज आ रही सिर्फ मैंने अभी आसनी ही लगा रहे था तब मुझे आभास हुआ कि मुझे यहां क्यों भेजा गया है यह तो जागरत स्थान है सादकों के लिए ऐसे ही तो स्थान सादकों को चाहिए होते हैं मैंने अपने आसन को बिचाने के बाद अपनी जो पूजन करिया है उसको धीरे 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 इस महोल को समझने के बाद करना शुरू करा हो गए मंतर जाप मैंने शुरू करने शुरू करे जैसे ही मंतर जाप मैंने उठाया बहुत तीज जैसे बिजली की गलगला हट बहुत तीज आसमान से नहीं सामने कहीं खंडर से पेरों से ऐसे लगड़ा जैसे धेल सारे मजीरे बज़ रहे हो बिलाले बज़ रहे हूं इतनी तेज कलकला हुए कि को कह रहा हूँ भागो यहां से पर न खतम कर देंगे मैं फिर भी निश्चिन तो हो कि उन सब अरभों को अवाइड करता हुआ मैं अपने मंतर जाप में लगा रहा हूँ मंतर जाप भी मुझे ना उतराक्ष की माला थी ना किसी रत्न की माला थी किसी दूसरे ही चीज़ों की माला से मुझे जाप करने का आदेश हुआ पर्थम रात परी थी एक टेर बजे दो बजे के आज पास मैंने जब यह जाप शुनू करा था तो यह आवहास नहीं था कि मैं कितनी खतरनाग जगे बैठाओ बहुत ही ज़्यादा खतरनाग जगे थी एक समान्य वक्ति के लिए एक साध़क के लिए जो अभी साधनाओं को करने के लूब या लालच में या मल्चा में या भाव में ऐसी जगह पर आ गया मंदर जाप करते गरते लगभग एक घंटा हुआ था या चानक से मेरे सामने इस्त्री पर कट हुई और वो ऐसी स्त्री थी शायद साथ से आठ फित लंबी बाल खुले हुए मुझे खूंट टबक रहा हैं और घूर रही ये आँख हैं उसकी मुझे जैसे वो खाने को आते रहो मुझे और चिल्डाई जिंदर रहना की नीजाने तुझे आग यहां से वो शब्द इतने तरकश थे इतने करण बेहदी थे एक बार को मुझे लगा कि शायद मैं गलत आ गया हूँ यहां मेरी ब्रत्यू भी हो सकती है इतने खतरनाग चगए मैंने एक सेकंड के लिए सिर्फ बहुत एक पल के लिए उनकी तरफ देखा था बाकी से अपना नजरे जुखा ली थी यößiben यहां मुझे यहां पता था बुराने अन्भवों के अधार पर ति अगर मैंने इन से आख मिलाई अगर इनकी तरफ देखना शोनाओ करा और इनकी वारता में फसा तो मैं देरे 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 यह इनकी आख पर मोहित होते हो और इनकी बातों को समझते हो मैं शामती से अपने जाप को करता है। बिल्कुल नंबर भाउस से बिना किसी जिजग के बिना किसी हल चलके। तो जिस छड़ उसने मुझ पर चिलाया। जैसे पूरे श्रेरी रौंटे खड़े हो गए हूं। वो उजा का अभास मुझे आज भी है। इस पल भी जब मैं यह बात कर रहा हूं। मैं रौंटे खड़ हो रहे हैं। यह रोमांच सभर गया हूं उस समय के। इतना संदर अनभाव था। बहुत विरलों को ऐसे अनभाव प्राप्त हुआ। जब मैं अपने जाप को कंटेंट रखा और थोड़ी दिर में रिखा तो वहां शांती थी वहां कोई भी नहीं था। मैं यह लगा कि कही है ब्रहम तो नहीं था, कही है मेरे मन कहीं ब्रहम तो नहीं था। लेकिन इन सब उहां बहुत छोते हुए मैंने इपनी साधना को आगे किया और लगवग चार बजे के आसपस मैंने जाप पूंद करके उसी आसन को लपेट की और भगल में तकिया बना के मैं सो गया। और चार बजे सो गया तो पता ही नहीं चला कि कितने घंटे सो गया। लगवग नौद दस बजे के आसपस मेरे नेन खुली तो देखता हूँ चारो तरफ वीराना है। कुछ नहीं है, कोई भी नहीं है, दूर दूर तक कुछ नहीं। न तो कोई पशू है, न तो कोई बक्षी है, न किसी चीज़ के आवाज आ रही है। बस एक नाले में बहती हुई अजीब सी बदबुदार, कुछ गंदी सी हवाम बहती हुई। एक पदबुद जो वहां नो बैठने दे किसी कोुछ जीवन का महां पे कुई नाम और निशान नहीं था जैसे रात्री में ही महां पे जीवन पैदा होता हुई। कोई हलसें नहीं, बेड़ों में रौनक नहीं, कोई पशुबक्षी की आवाज नहीं, बिलकुल संगाटा। मैंने उस पुले शुम्शान घाट का पूरा ब्यारा करा। तानों किरफ जा जाके, जो तूटे वे खंडर थे उसमें नीचे उपर जाके। कुछ मिल करी कि क्या हो सकता था, क्या है, क्या यहां पर गुज बिल जाया कुछ और जाय। बहुत सारे भूत प्रेद त्यादी का देरा था और बहुत बलवान बहुत उर्जावान जिसकी वज़े से यहाँ पर समान्य जीवन का होना बड़ा संभाव था दिन भर मैं जो अपनी ध्यान की क्रियाई थी उसमें लिपत रहता था ध्यान मैंने कभी छूड़ा नहीं चाहे मैं अगोर में रहा चाहे मैं कपालिक में चाहे में सुलिमानी सादनों मैं सुँख और दोबहर का समय में सदेव ध्यान में ही बीटता था और गंटों-गंटों मीनता था मैंने कुछ तुखि पूंकिいます हम्या जाताओं में रहा हूं चाये बदरा जाये कि दरन्रा जाये गौमुख नहीं रहा हूं तो मैंने अपने यात्राओं के अनभव के आधार पर सदब अपने पास कुछ खाने पिने के छोटे मोटे चीज़ें रखी है कुछ ब्राइप रूट हो गए, कुछ बिस्कुट हो गए, कुछ नमकियां हो गए इस पर कार की चोटी मोटी चीज़े जो अक्सर एक व्यक्ति रखता है अपने पास यात्राओं में वो मैं रखता था किन्तु सबसे बड़ी परिशाने वहाँ पर पानी के थी पानी के लिए आप कम से गवं 3-4 किलोमेटर आपको चल के जाना ही पड़ेगा और ये बहुत करन कर रहे था कि 4 किलोमेटर आप रात रात बर जाब करें दिन भर आप अपने सुविधाओं के लिए सारी शीज़ों को आगे करें इन्तों यही पर ही एक विशेश कृपा कह लिजे या आशरवाद कह लिजे या कुछ भी कह लिजे जैसे ही भीतर ये आया की पानी की विवस्था क्या होगी एक व्यक्ति साइकिल पे दोजों तरफ बड़े-बड़े प्लास्टिक के लिली रंग के बड़े-बड़े डब्बे जिसमें पानी था पैदल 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 लेके जा रहा था तो यह जा रहा था बहुत पास नहीं था मुझे लगा कि शायद आस-पास कुछ होगा तभी यह विक्ति यहां से जा रहा तो मैं आवाज लगाई तो वो डरा डरा क्योंकि जो कपड़े में पहनता था काले रंगे जिस प्रकार से मैं गोर के साधना काल में रहता था और इस साधना में नहाना इत्यादी बिल्कुल भी अलाउट नहीं था जो नहीं नहाना था वो मुझे जितना की बस मैं उसी सही सनान करना था शिदा वहाँ पे थी नहीं तो राख बना कि उसी सही सनान करना था दोड़ते हुए मैं उसके पास भागा कि कहीं वो भाग ना जाए बहुत दिर तक मैं उसका पीछा किया एरूपे घहस चुब रही थी सूखे सूखे घहसे जैसे दान करने के पाद बटाई होने के पाद जो उसमें छोटे-छोटे वो काटेदार बच जाते हैं कैसे कैसे बचते बचते लहूल उखान होते मैं भहाँ तक पहुंचा कैसे भी करके उससे मने प्रार्थना करी कि मुझे यह एक लिए पानी थे उसने साफ मना कर दिया कि मैं आपको नहीं ले सकता हूँ आप कौन है यहाँ पर क्या कर रहे हैं इसी खातरनाच जगे में अब उसको जब गर्ष 15 मिनिट चलते चलते वो रोख भी नहीं रहा था चलते चलते उसको मैंने समझाया बहुत थी बहुत ज़ना तो उसको मैंने जितना प्रयाश्वस्ता था समझाया और उसने कहा कि ठीक है लाइए अपनी बोतल में आपको पानी दे देता हूँ में पास कुछ नोतल भी नहीं थी मैं भागते समय वहां से निकलते समय ये सब लाना ही गूल गया कि मुझे बोत चाहिए भी फिर बहुत देर ढूंडने के बाद एक तूटा हुआ डब्बे का धरातल आधा कटा हुआ मुझे मिला उसको ही मैंने उस से भरा और उसने कहा कि मैं यहां से प्रते दिन आता हूँ मैं आपको थोड़ा भूद दे दिया करूँगा इतनी विशेश्क्रपा है कि महाँ पानी का कोई साधर नहीं है और वो व्यक्तिन बहुत दूर जाता था पानी लेकि परते दिन अपने घर के लिए ये घर उसका उतनी दूर था उस गाउं में बचा हुआ बाकि सब पलाइन कर चुगे थे और उस इस्थान से भी बहुत दूर उसका अपना घर था बहुत इठनाई से वो मैं जलूतनी दूर से बचा बचा कि अपने पास तक लाप आया और पूरा दिन मैं अगले दिन तक मैं उसी पानी को ही चलाता था मल मूत्र त्यागने में सिवी सुचता का ध्यान नहीं रखना था इस साधना में इस साधना में धीरे धीरे कुछ दिन के बाद जब जैसी जैसे अनभाव बढ़ते चले गए गुरू आदेश से इसमें मल का भी लेपन करके साधना करनी थी एक ऐसी एक्स्ट्रीम अवस्था थी एक ऐसी पुछ अवस्था थी जिसमें आप अपने सारे स्वरों को भूल जाते हैं आप अपने जितनी भी माननेता हैं उसको भूल जाते हैं कैसे आप मल को पूरे श्रीर पे अपने ही मल को लगा के बैठेंगे कैसे धुएंगे कैसे रहेंगे क्या मदमन नहीं आएगी क्या घिन नहीं आएगी कुछी रोके हैं भीतर चे कि सब भाव दशाओं को दमित करके अगर कुई सादक बैठता है तो नहीं बैठता है वो जतना ज़्यादा दमन करेगा उतना ज़्यादा उसको अवस्था से भाव ज्यादा उठने का मन करेगा उस अवस्थाओं को मैस्वी का रहा क्योंकि यह वो मार्ग था और अगर मार्ग में आप चल रहे हैं तो आप यह चाहें कि मार्ग आपके अनुसार हो तो ऐसा नहीं होगा मार्ग तो अपने मार्ग के अनुसार होगा तो फिरुबात में बहुत कटनाई हुई समझने में लेकिन इश्ट और गुरू करपा के कारणा फदा है ये भीतर उज़र गया कि ये वस्ता भी बहुत आवश्चक है सादिकों के लिए पार करना दूर से इसको गृणा करना ये गलत है ये गलत मार्ग है ये एक बहुत आणनदाएक श्टिती है बहुत मजढार श्टिती है कि दूर से भी किसी चीश को आप बुरा या भला कह सकते हैं लेकिन भीतर से आप उससे होके गुजरते हैं अब उसकी सत्यता का आपको भान होता है तब आपको उसकी उर्जा का भान होता है कि वहां पर आपकी ऐसी क्या उर्जा डेवलप हो गई वहाँ पे ऐसी आपकी कौँची दवीवी शक्ती डवलप हो गई इसा वही बता सकता है जो इस से होके गुजरेगा देरे देरे प्रति दिन मलका लेपन करके अपने शरीर पर रातरी को बारा बज़े बैठने का अधेश था बार बज़े से तीम बज़े तक का बेरा समयकाल था और उस समयकाल में जतनी भी वहाँ पर आतमाएं थे जतनी भी परेता आतमाएं थे जतनी भी निक्रिश्ट शक्तियां थे वो सब जग worthless हो जाती थे और फिल्जड अतना तांड़ व्मचाती थी वहाँ बैठना मुश्किल हो जाता भाई, इतनी बदवू आती थी, स्वाकी तो इतनी थी वो थी, लेकिन आसपाद इतनी बदवू आती थी, इतनी बदवू आती थी, कोई आपका जायन से निकल के आपका खोन पीने के लिए दुर रहता था, बार-बार बली मांगी जाती थी, बली दो बरना हम सम उड़ा के लिए जाएंगे, वह इतनी बुरी दरह पठकेंगे उपर से नीचे, कोई नहीं प्राप्त होगा, जो करने आया हो, इस परकार से रातनी बर बहुत होती थी बहुत जाओ, और मैं चुट्चा आप शांती से अ जाप को करता है, यह रातनी का प्रद्य दिन का खेल हो गया था, जैसे ही मैं जाप करने बैठों, वैसे ही सारी चीज़ें आके सामने बैठ जाएं, घूर ने लगें, किसी के मुझे रक्त बहरा है, किसी के नाक्स बहरा, किसी के कान में से मावाद बहरा है, कोई गलत-गलत थरकते कर रहा है, धीरे, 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 उनका जो दायरा था, उन मेरे समीप आने लगा, जैसे शायद कोई मित्र दा करने के लिए आतर हो रहा हूँ, लेकर इन तरह की, इस तरह की, जो आत्मा हैं, इस तरह की, जो शक्तियां हैं, इस तरह की, जो योनियों में पड़ गुए हैं उनको बहुत अच्छी तरीके से जानता हूं इनकी धूरतता इनकी चालाकिया इतने उच्छ गोटी की हुती हैं आप माज़श लोगों में अगर कोई बहुत ही दुष्ट प्रवर्ती का बहुत ही शैतानी प्रवर्ती का अगर आप देखें को व्यक्ति अगर आप अच्छ उस प्रकार की गनुदिगी से भरी हुई आत्माओं का वहां पर जवाब लाथ अधर दैसे बहुत सौफ्ट बहुत भूला प्रवर्ती का व्यक्ति वहां कैसे रहा हूंगा यह मैं स्वाइम ही जानता हूं एक एक पल मुझे वहां कचोड़ता था कि मैं यहां क्यो कर रहा हूं साधना ये बेकार में और बार बार उचाट होता था और बार मार में अपनी साधना बैठता था बार बार गुल पर उचाट होता था इस पर उचाट होता था साधना पर उचाट होता था लिगे मुझे सत्तिता पता थी कि उचाट होता है साधक हूं तो उचाट होगा अगर मैं साधना नहीं कर रहा हूँ तो क्यों उचाट होगा रोद तो मेरे को क्या पढ़िया मैं करूँ नहीं कि मुझे पता था कि गर साधक है तो भी उचाट तो हो गई जैसे आकरशा होता है साधना के प्रती वैचे उचाट भी होता है होता है तुक्रोद भी होता है दोनों की सत्यता है को इन सत्यताओं को समझते हुए मैं अपनी साधराओं को आगे बढ़ा रहा था धीरे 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 कुछ जब समय वितित हुआ तो उनको मेरे निकट आने का मौका मिला और प्रती दिन जैसे ही मैं अपनी आसन पे बैठता था अपनी माला को पकड़ता था कोई वही सामने बैठके मेरे मल और होत रतिया कर रहा है ऐसी ऐसी गंदी हरकते है और मुझे अपनी साधना को एक आधरता से करना प्योड़ता था जो पधम दिन इस तरी आई थी दर्स दिन बाद उसका फिर आगमना बहुत तेज चलाई बहुत तेज तेज पर मुरे च्छवी मैं आपके दिखा रहा हूं ये उसे च्छवी से मिलती जुलती ही मुझे दिख रही है इसलिए मैंने डाला है इसमें और ये उसका दिखता है जिर दिखता है उसके सफेद देखता है उतने और जदर सफेद है बड़े बड़े दाँ बाल भूरे भूरे पीछे की तरफ भागते हो जैसे हवा के तरफ पीछे की तरफ भागते है हवा से जहरे पे एक अजीब सा तेज था एक गंदा वाला तेज था गंदी उर्जा जैसे थी लेकिन उसकी भी एनरजी बहुत पावरफुल थी उसके सामने भी बैटना बहुत बड़े हमत की बात थी मैंने जैसे है उसकी तरफ देखा मैं देखता ही रह जाता था जब जब हुआई और मैंने उसकी तरफ देखा मैं देखता ही रह जाता इतना अजीब सा उसका औरा था इतना अजीब सा उसका उवजा मंडल था कि आप ने उसकी आँखों में देखा तो आप बस उसकी आँखों में ही देखते रहे जाएंगे फिर वो जो बोलती चले जाएगा आप करते चले तो जब दस दिन बाद जब मेरे सामने था जबारा से प्रकटफी लगबख साथ अच फिट लंबी खुब महली थी बस जहरे पर उसकी बहुत तेज अजीव साही तेज था देवी तेज नहीं भोल सकते उसको जब प्रफु जब तरफ देखा और मैंने उसकी तरफ देखा तेज करकश आवाज में चिल जाती थे कमाम में नहीं डापके को और तेज करके शाओ आ लिए आदे बात तो समझ में ही ना आए इतना तेज है इस आक्रोश में कोई भी व्यत्ति कोई भी सादक लड़ाई करने को आतुर जदता था को अगर प्रवर्तिका है और शान प्रवर्तिका है तो वहां दर के भागने में ही अगर भलाई समझता है लेकिन पुरानी बहुत सादना ही करी हुई है तो उसके अनभव साथ में थे कि डरने का तो कोई अर्थ है नहीं आप डरे तो मरे डरना वैसे भी मुझे नहीं लगता है आज तक नहीं लगा कभी नहीं लगा कोई भी साधना हो, कोई भी चीज़ हो कोई भी इस्तिती पर इस्तिती हो लेकिन जब मैं उसके आँखों की तरफ गएक के उसकी बात सुन रहा था तो पीछे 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 मुझे ऐसा लगा कि कहीं मेरे मस्तिश्क में कहीं मेरे अंदर कुछ ऐसी चीज़ परिवर्तित हो रही है जो मुझे उसकी तरफ आकर शित कर रही है उसमें बांध रही है उसी की ही कोई शक्ति मेरे को पाश में बांध रही थी जो मुझे मजबूर कर देती उसकी तरफ एक टक देखने के लिए और उसकी हर बात मानने के लिए और जैसे ही वो आती थी आजपस अजीब से धेर सारे चमगादर पसुपक से चिलाना चीखना इतना दिमार खराब करते थे इतना चिलाते थे कि मुझे कभी कबारत तो इतना इरिटेशन से हो जाती थी अंदर से कि मैं इसको देखू अपनी साधना करूँ कि अपने आपको समाल हो कि मेरा उचाट हो रहा है कि मैं करूं तो करूं क्या एक तरफ ये सामने मेरा को साधना से उठाने के लिए एक तरफ मैं सौइम साधना से उठाने के लिए उचाट को समाल रहा हूँ क्यों कोई अपनी जान जोख्यम में डाल के इतनी दूर इस प्रकार से साधना कर रहा है ये भी कई बार आता था अरी चुट्चाप शांती से जो साधना कर रहे हो बाहर वो करो क्यों इतनी अपनी जान यहां जोख्यम में डाल रहे हो यह यह समाता था, क्या लाग, क्या हो जाए, साधना तुमने करके वैसे भी छोड़नी है, पहले भी छोड़ी है, तो फर क्यों कर रहे हैं, लेकिन नहीं, तो भीतर एक आग थी, उस आग खो, यह साधना वेलकम करते थे, जिस जिस परकार की साधनाओं में कया हूँ, जितनी भी उगर साधना रही है, उन्हें सभी साधनाओं के उगरता, सिर्फ मेरी इस अगनी की योगता के कारण ही मुझे पराप्त हुई है, जितनी साधनाओं में अगनी होती है, जिस परकार की साधनाओं के उगरता है, जिस परकार की साधनाओं उस परकार के साधनाओं, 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 उस परकार क दीरे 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 ये मुझे जब भान होने लगा कि मैं शायद इसी की है कोई शक्ति के माध्यां उससे इसकी आखों के तरफ देखता चला जा रहा हूं और बंदता चला जा रहा हूं पल-पल अचानक से मेरे पास जो हमारे गुरुदेव के दीव हुए जो अस्तर सस्तर थे उसमें से एक निकाल के मैं प्रंट जमीन पे ठोगा जहां असन था मेरा उसी के समक्ष मैंने ठोगा और सब गायब यह सेकेंड भी नहीं लगा सब गायब हुए यह है गुरु की शक्ति गुरु की ताकत और गुरु की ताकत भी मैं बाद में कहूंगा यह है अपना साधक का गुरु के ब्रति समर्पन विश्वास लोग कहते हैं अंदश्रद्धार बहुत गलत कीज़े हैं मैं साधा ख्षेत्र में सर्फ अंदशरद्धा को ही इंपॉर्टेंस देते हुए चलता हूँ अंदशरद्धा रथात आपने देखा नहीं और आपने जान लिया मान लिया यहां ऐसा होगा उसने बोला दो हो गई होगा अब दुनिया में संसारे चीज़ों मत मानो लेकिं जो गुरू अदिश आ गया जो गुरू ने बोला उस पे अगर आपकी अंदशरद्धा है तो स्वता चीज़े कार्रे करती हैं यह मेरे अपने जीवन का अनभव है और आप भी स्वता अनभव करेंगे मेरे अपने स्वयन के शिश बहुत अनभव करते हैं इस जीज़ को जो पूरे तरह के समर्पे थे ऐसे बहते हुए जैसे पाने बहता है नदी में ऐसे जैसे उनके कार रहते हैं बिना कुछ दिमांड किये बिना कुछ कहे और उस पे उनको अश्र भाव छुटते हैं कि जा कर दिया गुरू कितना महान गुरू ना ना कोई गुरू महान ने ये तुम्हारी महानता है जो तुम उस पे अंधश रदा कर पा रहे हो तब उस गुरू के तरफ से चीज़ें बहती भी तुम्हारे पास आती हैं जहां तुम पॉलिटिक्स करने लगे जहां तुम दूसरों की बातों में आने लगे जहां तुम्हारे अंदर कुछ विचार आने लगे कब कहां गिरे पड़े पाई जाएंगे कुछ नहीं बता और फिर सिर्फ गुरू और धर्म और साथना को गाली देने के अलावा कोई कार नहीं बचता है इस पर राहू एक बहुत बढ़िया रोल प्ले करता है रहू जब कुंटली में ब्रहस्कति के साथ होता है या प्रभाव में होता है लोग गुरू से लोग आता है यानि कि जो गुरू बता रहा है उससे हट के एक अपना अरग मारग बनाने के चेश्टा करता है और भ्रहु में भी डालता है जो क्या करता है सादक कभी कुछ सोचेगा, कभी कुछ सोचेगा कभी कुछ करेगा, कभी कुछ करेगा नक्षे में पड़ा रहेगा मुझ जवान गंदी रहेगी इस प्रकार के तीजों इभी राहू का बहुत बला योगदान है, तो भटकाता है, गुरू भटका देगा, युए वो अपने गुरू मानना स्विकार कर देता है, राहू का क्या कार रहा? उपने कारे में सफल हो जाता है, भटका देता है, तिन चार पांचे है दस साल बाद फिर जब साधक को होश आता है तब हाथ मिलने के लावा कुछ बच्टता ही नहीं कि समय बर्माद कर दिया दस साल कुछ नहीं मिला फिर वो यही कहता है कि अब तो जो मैंने जान लिया और किताबों से पढ़ लिया जैसा मैं हूँ वैसा ही ठेक हूँ ठीक है तो फिर उसके अलाव कोई चारा बचता ही नहीं है तो यहीं करना ही पड़ेगा जितनी भी वहाँ पर हरकते हो रही थी जितनी भी वहाँ पर ओगर शक्रिया तांड़ों मचा रहे थी बुचल कूत कर रही थी आग लगा रही थी बगबू भेला रजी सबस्षान्त और उच्छे देख को कोई आश्चर भी नहीं हुआ तो कि मैं यह करना ही नहीं चाहता था किन्तु वद्धा मेरा हाथ गया वो अस्त उठा और जैसे ही जम्हें पे गिरा वैसे सबस्षान्त हो गया कोई दर्शे नहीं सबस्षान्त होगी और उसके बाद मैं अपने जाब को कंटेंडर रखा ऐसे ही यह तालिस दिन की जो सादा थी इस एक तालिस दिन में प्रतिदिन असांग की आनभाव होते थे अस और बार बार हड़ते से सिर्फ धन्यवाद गुर्व को धन्यवाद इस्ट को धन्यवाद और शब्न में भी नहीं आता सिर्म भाव बहते थे और जितना जितना बहता जाता था उतना उतना मेरी साधना प्रभल होते चली जाते थे चोटे-चोटे वहां पर कच्चे कलुए आने शुरू हो गया, खेलते रहे थे गंजे-गंजे से, छोटे-छोटे से, काले-काले से, भागते हैं, मिरे पास आते हैं, फिर भाल जाते हैं, फिर मिरे पास आते हैं, लाओ बिठाई लाओ, लाओ बिठाई लाओ, लाओ बिठाई लाओ, अब वो इतना छोटा शक्ती का पॉंच और इतना ही छोटी शक्ति एतना छोटा प्रीत और बार बार इस तरहीं जब परिशान करें अब बढ़े को तो आप डाट भी दो गाली गलोज भी गर दो लिगना छोटे से क्या करोगे उनके अट खेलिया ही चलती रहती थे उन्हें जातरी भर अब वो पेड़ का ज आपको करता है तदा मैं रुकता नहीं था विलकुल पर जब अतीस तरह दिन था तीस तरी दिन जब वो स्तरी आई जो पर पसाच नहीं थी जो फुरुआज से ही आना शूरू हो गई थी उसने अब सामने के जगे मेरे पीछे से आना शूरू करा और पीछे से कितनी लंबी जेब हो लगा थी मेरी पीट पे और पूरा का पूरा जो मल लगा होता था पुरे शरीर पे उसको जाट दिए दात से निशान बनाते लिए और निशान बनने के माद जब उसमें रख और कान में फस्फसाती थी अभी जो ओगर थी दो बार से तीस अनी बार में वो शाम तो ना शुरू हुई उसमें देखा कि यह अठी है यह नहीं उठने वाला कान में फस्फसाती थी संगीत गाती थी अजिव जीब से में राग राग निया इस परकारी की कुछ संगीतों की जाड़ियां लगाती थी और जब तक मैं गाता रहता था था वो गाती रहती थी कभी कुछ पुछ पुछ पसाती थी कभी दाएं में कभी बाएं में कभी सर पे बाल फेर अपने अंगलिया फेरती थी अपने नाखों से मेरे कपाल को मैं उचने कभी प्रियास करती थी जैसे प्रेम से कभी-कभी वो सर पे मेरे बालों पे हाथ फेर रही थी और अचानक से उस हाथों को मेरे कपाल पे बहुत तेजी से पांध देती थी और जैसे कपाल मेरा नाखोनों के कबजे से कपाल को उखार के अलग फैक देगी, मगज को उखार के फैक देगी, तरह तेज वो पकड़ लेते थे, जैसे मैं सिर्फ अपने कपाल के बल पेशी शरीर से उठके फैक देगी मुझे, इस प्रकार से मुझे उठा देती थे, फिर बार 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 गलत गलत विचार मन में डालना शुरू कर दिया गलत प्रकार के हरकतों को करने के लिए प्रेज़ित करने लगी अब वो डेली आने लगी अब वो रोज आने लेगी प्रति दिन का उसका हो गया कभी मेरी जांग पे खड़ी हो जाए कभी मेरी सर पे खड़ी हो जाए कभी कंदों पे बैठ जाए कभी आकार बढ़ा कर ले कभी आकार छोटा कर ले और उससे बद्बू बहुत भयानक आती थी, बहुत भयानक बद्बू आती थी, जैसे कि मुर्दा सड़ रहा हो, कोई इंडेट बोडी सड़ रही होगे, तो बद्बू आती थी, आप नाग बंद भी कर लेंगे, तो भी बद्बू आती थी कलिद कलिद विचार आते थी, किसको मार दूं, उसको मार दूं, किसको मार दूं, अपने गुरो भाईों को मार दूं ये सब इतने प्रकार के जो भाव आते हैं ये प्रेत जनेत भाव होते हैं किसी भी साधक को जब वो साधना कर रहा हूँ किसी में देवी या देवता की उसके हिर्दे में अगर इस प्रकार से गुरु के प्रति या गुरु भाईयों के प्रति या किसी के प्रति अगर भीतर यह इस परकार से कुछ इक तुप सिद्वेचार ओठ रहे हैं तो यह समझना कि वो इसको मुण रहा है देव या देवी है उसके भूत एक त्यादियों से वो गरसित है इस समय इनको भूग दे रहा है, वो भूग नहीं ले रहे है, अंदर बहुत रहस्म है, ऐसे नहीं समझ में आता है, लोगों के देखा देखी लोग, मदिरा का, चिलम का, मिठाई इत्यादी का भूग लगाना शुरू कर देते हैं, मा असका भूग लगाना शुरू कर देते हैं, कलीजी का लगाना शुरू कर देते हैं, उनको यह पताई नहीं होता कि को अनके ले जा रहा है, वो अपने उपस्तिती दरज कराता है, अगलों को लगदा है, या आगया देखी भी, यह मैं साध्कों के लीद पूल रहा हूं जो साध्क है उनके लिए नहीं बूल रहा हूं जो सिद्ध हैं जनको सब पता है कौन आता है कौन जाता है उस स्टेज में उनका वर्भार फिर वैसा ही हो जाते है खूँ ड्रिंक करने लगेंगे खुल जिलके मगा में लगेंगा लिक्रा में मास में रख में बली में इंसनरों का बड़ा मजाने लगेगा गतं हैं इस परिकार के भूख मारे chains करने वाले इस परिकार की उस साद़् के परवर्ति करने वाले उनात्य इंटियों के जो परेट आत्मा है वही हैं और वही उसके दिमाग में आके ख़ल पैदा करते हैं वही उचार्ट करते हैं वही साधना से उठाते हैं वही गुरू के प्रतिम भी उचार्ट करा देते हैं गुरू के प्रतिम भी दूश भाव करबा देते हैं एक competition की एक सादक है हमारे उनका तो यहां तक कहना था कि गुरू हमारे हमसे competition समझ रहे है यह सारी जो विचार इस प्रकार के आते हैं वो सिर्फ और सिर्फ प्रेत जने से विचार है क्योंकि उस शक्ति के पास आने से पहले उसके चार उतना पसंख है उसके प्रेत है असेंगे उसके भूद प्रेत गड़ है और उनका विवार ऐसा ही होता है वो सादक को आने नहीं देना चाहते हैं उसका आदिश है कि मेरे पास ऐसे हलके फुलके मत आने दो तेजवान ओजवान ये जिवान सत्तिवान लोग मेरे पास आए हम तावन लेकि आओ मेरे पास तो जवाल के फुलके हैं वो इस माया में उस राहू की माया में उनको भटका लेते हैं और जो इस भटका वो को तोड़ने में सहायक होता है गुरू उसके अगेंस्ट वो पहले वो दिया कर देते हैं इस सबसे पहले इसको भटका होगा यह जो इसको भटकने नहीं दिना चाहता है पहले इसको अलग करो ऐसे बहुत सारे मेरे शिश्य हैं बहुत सारे सादक है जिनके मन में उचाट होता रहता है गुरू जी के वज़े से तो हमारे जिन में ऐसा हो गया गुरु तो कुछ नहीं होता है, मुनाहीं नहीं हूं। मेर जिसा हूं वैसा हूं, को ऐसे ही जतने सादक हैं, बहुत भार शादक हैं, स्ट्री और प्रुष दॉनों में। और दॉनों में ही एंकार बहुत ज़्यदा हुता है। यह भूत परिदगर्ण आपको यह नहीं मानने देंगे कि आप नहीं जानते हैं वो आपको विश्वास दिला देंगे कि जैसे आप हैं बहुत अच्छे हैं ऐसे ही रही हैं क्या जाता है दुनिया का दुनिया दबाती है सबसे पहले तो गुरू दबाता है घटाओ गुरू के ऐसी कि तैसी गुरू के प्रती महुत कॉन्विडेंस से उसके भीतर इस परकार के विशार आने शुरू हो जाते है गुरू पूछेंगे इसमें क्या उपाए करें इसमें क्या उपाए आप कर सकते है गुरू के अलावा समर्पन के अलावा आप को भाए कर गया सकते हैं दूसरा को उपाए नहीं कर सकते हैं को तोटका नहीं इसका या तो बढ़तते रही है और अपने आपको सही मान के उद्गोश करते रही हैं कि मैं सही हूँ सत्यता सब को पता है सही इसलिए कि मैं तूटना नहीं चाहता है और मिजबूरी है कि नहीं तूटने देना चाहता है कि तूटेगा तू नया बनेगा ना य। नया लेने से डर लगता है पतनी क्या हो कि पुराना जैसा भी है गंदा, मैला, कुछला जाना हुआ है इसलिए ठीक है, इतना पौरुश नहीं है मेरे मेरे मेरे, इतना बहर मुक्त नहीं है, जो मैं नई चीज को नए इन चीज को ग्राएं कर सकूँ, इसलिए जैसा है ठीक है, मैं ऐसा ही हूँ, मैं तो ऐसी रहूँ या ऐसी रहूंगी, दोना ही प्रकाइश है, दीरे दीरे दीर उससे मुझे लड़ना परता था ऐसे कि मुझे कुछ रियाक्ट भी नहीं करना है मुझे उसके द्वारा मिलने वाले कश्ट को भी जेहलते हुए चलना है मुझे वहाँ पर जो सांसारिक जो शारियरिक परिस्तितया मेरे जो विप्रित हैं उनकी विवस्ताओं को भी करना है मीराना सबह से लेकर रात तक रात तक कोई नहीं एक जीव नहीं बात करने के लिए कोई फोन इत्यादी भी नहीं था मेरे पास उस समय कोई किताब नहीं बस एक मंत जो दिया हुआ था दो काले कपड़े बस इसके अलाओ कुछ नहीं था खाने पिने का सामन सब समात हो चुका था सिर्फ पानी पर ही मैं जीवित था इस समय एक दिन मुझे विचार आया लगवादा अच्चिस तीस तीस दिन करेब हो चुके थे कि अगर मुझे भूग लग रही है मुझे प्यास लग रही है तो क्यों मैं इसी से मांग लो जिसके मैं साधना कर जहा हूँ अब ये मेरा परिक्षा का अंतिन दौर चल रहा था साधनाओं का इस साधना का सुषरी मैंने जब ये विचार किया तो मुझे पीछे से कहीं एक आवास तो था कि ये गलत है ऐसे नहीं करना चाहिए लेकिन फिर भी भूख यास कमजोरी इतनी ज़्यादा हो गई थे कि मैं नहीं समाल पा रहा आला कि महां कोई महनत थे नहीं सिर्फ जाब था और ध्यान था लेकिन फिर भी जो शरीर की आवशकताएं हैं थोड़ी बहुत उनको पूरती है तो यहां स्थान से निकलने के लिए मना था ऐसा बनी था कि मैं चार किलोमोटर जाओं कुछ खापी किया हूँ फिर भी मैंने मन बनाया कि मैं बात करूँगा जैसे ही उस रात्री को मैंने जब मन बनाये था उसे रात्री को जब उसका आगमन हुआ पीछे से तो उसने मेरी गर्दन पकड़ी और गörtन ऐसे पकड़ी कि पूरी गर्दन उसके पूरे हाथ के एक पंजे में स्मा गई और आगे वाले नाखोंग आगे वाली नली पे टूँने लगे उसमें से रक्त की धार वहने लगी और रक्त किधार ऐसे मुझे लगी कि मिरा पेट पूरा नीचे धोती पूरे गिली होगी महाँ पे तीचार निशानों से ऐसे रक्त बहरा था और रक्त का पान करने के लिए उसकी जीब लखल पा रहे थे उसने मेरे हाद पे नाखुन पे निशान मारा नाखुन को खीचने के लिए उसने जोर लगाया कि ये नाखुन मेले जाऊंगे मैं इसी कही पान करूँगी, मैं इसी कही खाऊंगी, ये मेरा भूजन है मुझे बड़ा आजीब ता लगा कि आज ही तो मैं उससे अपने भूजन के लिए मैं आज कुछ मांगने वारा था, आज ही वो कह रही है कि मैं तुम्हारे नाखुनों का भूज करूँगी, मुझे यही खाना है मुझे ये अभास होगी है कि मैंने बहुत बड़ी गज़ती करती है कि मैंने विचार भे किया तो उस तक वो बात पहुँच गई मैंने इस प्रश्ण का कोई उतर मी दिया जब उसने मैं से पूछा और नहीं मैंने अबने वो जन से संब्हाज़त कोई भावा ने दिया मैं अपने जाब को कंटेनू कर था रहा मैंने अपने जाब को और तीग्रिकर नाश्यर भाव से अभी तरक मैं शांती से कर रहा था मुझे उगर भाव से करने का संदेश हुआ भी तरसे कि मुझे इसको उगर भाव से करना चाहिए जैसे ही मैंने उगर भाव से करना शुरू करा वो करने प्रिसाचनी जो शांत हो गई थी कुछ समय से उसने अपना एक भयान्हा गॉरू प लेना शुरू कर दिया और हो थी भयान्हा जाए किशैना आकि जाएध दमा भयान कि बिजली कल्कला गिल रही हो और आपकी फूरी बिल्टिंग हल रही तो पूरी आपकी धरा हिल रही है जैसे भूखम पा रहा हो और वो जो वहां से चीखने और तिलाने लगी दूर जाए और फिर पास आये मारने की उसके हांखों में खातियार आ लिया था अब वो मुझे खाई गी है खाई गी मारके ये मंतरों का बल था और उस मंतरों में दुहाई आन इस प्रकार से थी उसको मजबूरन पहले दिन सही आना पड़ गया ये सिल्द मंत्रों होते हैं और ये अगोर के मंत्रों की ऐसे हैं लो कभी गुरू किसी के सामने देगा ही नहीं किसी को देगा ही नहीं ऐसे ही नॉर्मली बहुत अकटें परिक्षां के बाद आपको मिलेगा मारने के लिए जब वो सामने आ रही थी एक पल लगा कि मैं इसको उठा के पटद भूँ अभी मार दूँ खतम कर दूँ तो कि मैं ऐसे इश्ट का सिवक हूँ मैं ऐसे इश्ट को मनने वाला हूँ कि जिसके आगे किसी की चलती नहीं है उसके बाब रूप भी मैं इतना सम होके इतना सहज होके मैं जाब कर रहा था तो बीच में जब मुसे इस परकार के भाव आए कि मैं आभे उठा के पटटता हूँ तो जब हतियार दो-दो हतियार लेकर जब मेरे सामने आ रहे थी वहीं गिर पड़ी और अक्षमा याचना करने लिगी तो लगी तो लगी तो मुझे एक इसमें दूसरा भास ही हुआ कि मुझे इस समय किसी भी दूसरी शक्ति को उठने नहीं देना है मुझे सिर्फ सहज भाव से इस शक्ति के नकरों को देखना है इस शक्ति के बेवार को देखना है समझना है एक रिसर्चर की तरह एक स्कॉलर की तरह इसको अंडस्टैंड करना है कि यह क्या कर रही है क्योंकि देखी साधना करने जाएंगे और आप बचना चाहेंगे तो नहीं, मैं तो सब कुछ में उच्छावर करने के लिए वहां मैठा था, तो लेना चाहे ले जाए, बली ले जाए, क्या पीड़ा है, ले जाए, उस समय मैंने प्राण करा कि मैं अब कोई भी रियाक्शन नहीं दूँगा, इसने अब मुझे खाना है, खा जाए, मारना है, मार करने के कारणा, मल का लेब करने के कारणा, भूजन ना मिलने कारणा, शरीर एकदम करका श्वर अजीब सा हो गया था, इलकुल क्रिशकार, हड़िया नजरान ले था, जहरा गंदा, बाल उलजे होगे, लंबे-लंबे नाखून, दांथ में पीलापन, कालापन, अजीब सिस हो गई थी, बहुत सारे हैं, मैं बहुत सारी बताना चाहता हूं उसके बीच में, लेकिन मुख के मुख्य जो हैं, मैं आपको बताता जा रहा हूं, इसमें बीच-बीच में आपको समझाता भी जा रहा हूं, क्या करना चाहिए साधक को, अपनी साधनाओं में, अंतरे बस पजमजाब पर बैढ़ा हूं, उस रात्री, वहां पर बहुत हंगामा हुआ। वहां पर गाउंवले आ गए घाई authorization, और दूर दूर थें। कि तुम नहीं यहां पर क्यों हंगामा मचाह हुआ हुआ हुआ। क्यों तुम यहां पे सारे गाउंवालों का जीवन बरबाद कर रहे हो और सब लाठी डंडे लेके मुझे मारने के लिए ऐसा कोई ही रिखती नहीं था जिसमें उसके हाथ में लाठी ना हुआ सब के हाथ में टॉर्च और लाठी और धेरे सारे कम से कम 25-30 लोग थे और मुझे यह आभास हुआ कि आज यह मेरा अंतिम दिन है मैंने उसको सहर्ष स्विकार करा ना मुझे कोई भै लगा ना में लड़ने के लिए उठा मैं चाप अपनी साधना को कर रहा तो कि मैं जानता था कि यह आज अंतिम दिन है और आज अंतिम दिन सबसे बड़ी परिक्षा होने वाली है अभी तक उस शमशान से उस शमशान घाट से मेरे बहुत परिचे हो चुका था आज तक महाँ पर कोई भी व्यक्ति नहीं आये था आज अंतिम दिन ऐसा क्यों हुआ चानक से गड़ पिसाचनी आई मेरे काम में कहा हूँ ये तुमारे गुरू ने बेज़े है मैं मुझा मुझा आया मैंने कहा वाह मेरा गुरू मेरे कितने देखवाल कर रहा है कितने सारे लोगों को मेरी परिक्षा क्ले बेज़ा है क्योंकि हमारे गुरू देव वही डेरा लगा कि अपने जो वहाँ पे कुछ कार्री हो रहे थे उसके लिए अभी तक उसी गाउं में ही डेरा लगाते बैठे थे मुझे पता ही नहीं था नहीं जानने की कोशिश करी तो उनको पता था कि आज एक तालिसवा दिन है एक तालिसी रात्री है आज अंतिम परेक्षा होने भाग के रुकरी तो जो शक्तियां ले रहे हैं उससे तो लड़ी रहा है मैं भी तो लेकर देखू जब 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 उसने मुझे पताया कि तुमारे गुरू ने बेज़े हैं और उसने भी परिक्चा लेने शुलू कर दी कहा है कि डंडा दे रहे हैं सब कूठा उठाए मारो पटको सब को मुझे लगा कि यह ऐसा क्यूं बोल रही है पच्चिस तिस लोगों को मैं तुमने एक डंडे से मार पाऊंगा और वो सब मुझे मार निकलेते यार खूब गाली के लोट कर रहे हैं खूब मारने पीट निकलेते यार और सारी टोर्च की लाइट मेरे मूँ पे और लाठी पटक रहे हैं अब तुम्हें हम खतम करते हैं तुमने हमारे घरों में भूत परेद उठा दिये हैं जहां बेशम शान में आके साधना करने से हमारे घर बार में परिशानी आना शुरू हो गई हैं लेकिन मैं शान पैठा रहा हैं उनकी बातों में आया उनकी बातों में उस पिसाचनी की बातों में आया पर अचानक से जब मैं उनकी तरफ ध्यान ही नहीं दे रहा था मैं अपने जाप को ही कंटेन्यू कर रहा था करीब करीब 20-25 मिनिट वो आपस में भी जगडते रहे मुझसे भी जगड निकले प्रयास करते रहे एक ने आखे मेरा कंधा में इतना धक्का दिया लाठी से लेकिन ना मैं उनकी तरफ घुर के देखा ना मैंने उनको कुछ जवाब दिया मैं अपने जाप बैठा रहा करता है कि मारेंगे मार दें कोई पेड़ा नहीं है मेरी साध्मा का बल अगर होगा तो यह नहीं उठा पाएंगे में इस 25 मिनिट में वो लोग दीरे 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 करके चलेगे जहां से आये थे और साचनी नगनहों के नजत्य करने लगी मेरी समक्र और उसका रूप जो इतने दिनों में बहुत ही खतरनाक था बहुत ही ज़ले खतरनाक था वो अब सम होने लगा सम अर्थाथ जैसे मित्रवत कोई हो जाए जैसे आपके उपर सबकुछ नरुचावर करने के लिए कोई रेडी हो जाए दन माने धन सबकुछ नरुचावर करने को उस प्रकार से में मेरी सामने नत्य करने लगी और उसका नत्य ऐसा था इस सांसारिक जगत में उस प्रकार के नत्य का मैंने दर्शाथ तर नहीं करा है और नत्य तराथी नती नंती इस थोड़ीय दीर में ओ. और आदे सेखे में मेरे कान के लिए पास आके कुछ कह रहे फिर भागती दूर चली जाए फिर मेरे कान में आके कुछ कह दे और ऐसी घती हो गई थी अप मेरे मन को आदत लग चुपी थी कि मैं कान में कुछ सुनना चाहता हूँ बार बार लिए कि जिग्यासासी बैट गए थे कि अब ये क्या गए क्योंकि मेरी पुर्व की कड़ पिसाचनी की साधना कानभाव था वो इस चीज के परती मैं सचेब था लिकिन इस समय मैं सुएंग उसकी अनभाव में था तो मैं उतना चेतन भी नहीं था हर बार वो जब मेरे आगे कान बेखाएती थी इतने दिनों से लगातार कहरे कभी बता रही थी उधर सोना जड़ा है कभी बता रही थी कि वहाँ वो प्रेज बैठा है मैं उससे कुछ भी आई ही बूशता था क्योंकि इस चीश का आदेश नहीं था ना तो भोग दिना है ना तो कुछ दिना है मैं किसी चीश के आदेश के अवहलना नहीं करता था कभी नहीं करी अब भी नहीं करता हूँ बले ही मेरी गर्दन कर जाए बहले ही मेरा सब कुछ तुट जाए, ना मेरे को कोई दूसरा भाव आएगा, ना मैं कभी कुछ तोड़ सकता हूँ, आदेश की बारे में। अन्तिम परातरी जब इस प्रकार से उसने मुझे दर्शन दिये और जब आखरी मंतर में ने जपा, तो सब शानती साथ था, और वो मोटी मोटी पायल पहने की, मोटी मोटी ठेड, सारी पायल उसने प्रेशन पहने हुई थी, इनको मोटी मोटी, और जब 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 करके, पैर पटक पटक के, ऐसे नहीं कि जैसे कोई सब्भेस्तरी चलती है, यह असम्भे जैसे चल रहाओ पैर पटक पटक के, अपने गागरे को लहरा लहरा, मेरे सामने आई, और कहा कि मैं आज इसे तुमारे साथ रहूंगी, तो मने मुझे करा है, अपनी साधना के बल से, तुम्हें यहां की शक्तियों ने बहुत उठाने का प्रयास करा, लेकिन तुमने अपने तब के बल से, तुमने अपने हट के बल से, तुमने अपने उर्जा के बल से, तुमने अपने गुरू और ईष्ट के बल से, मुझे सिंद्ध करा, मै प्रसंद नहूं बताओ क्या चाहते हूं तो मैंने उसको एक मित्र के रूप में अपने साथ कुने के लिए बोला और ये बोला कि पूवकान भौता कि 24 गंटे कान भी कुछ ने कुछ कहते रहती है तो मैंने उनको बोला कि जब मैं आपका नाम जूँँगा तब आप मुझे आके आप में अद्रिक शुरूप से चीजों को बताएंगे चाहे साफ सपष्ट बताएं चाहे सांकेतिक बताएं जैसे आपको बताना हो आप बताएं वो आपकी इच्छा को उम्रे पर है तो उसने पुचन दिया और वहाँ से विलूप कर गई और दिखा कि विलूप क्या करें कि जैसे मीरी चाया है मिरे साथ चल रही है वैसे ही मेरी दूसरी अद्रिक चाया के रूप में मिरे साथ चलने लगी है उसके छम छम की आवाज सिर्फ मुझे सुनाई देती थी और किसी को नहीं तिन साड़े तिन बजी का समय मैं वही अपने आसन को जैसे गूल करके मैं लेट के तक्या बना के सूथा था मैं वैसे ही सूग गया और जब सुभे मैं उठा हूँ सुभे आपको यसों की बड़ा आश्चर होगा कि इतना प्यारन भाव था मैं पता नहीं सकता इसको शब्दों में तो बता रहा हूँ लेकिन भावना आपक गृप से मैं नहीं बता सकता कि मुझे कितना रोमांचक आभास हुआ कितना सुखद आभास हुआ कि जितने ही दिनों में मैंने अपने शरीय पे जो कश्ट छेले थे शरीर दर्द था, किरशकाय था, कमजूर था, मलिन था जो जो मैं मल का लेपन करता था, कभी नहाया नहीं भूख प्यास से मेरी हालत खराब थी सुबह जब मैं उठा हूँ, तो मेरे समक्ष खाने पीने के वरस्तूओं की भेल सारी चीजर रखए थे, बड़े-बड़े पत्तला में, खाने पीने की अलग इलग अलग चीज़र रखए थे और मेरे से रुका ही नहीं गया जैसे मैंने देखा मैंने उतो खाना श्रूगर गया और जब मैं खां रहा था था तो पीछे से जिसकी मैंने सिद्ध ह lag रही थी आ पुले प्रियम से निहाल रहे था। मैंने पीधर से ही उसको धन्यफात करा, आफ बोजांपुरा गरहन करा। शरीर मेरा जो गंदा था, वो इस समय पूरा का पूरा साफ सुतरा था, कहीं भी कोई गंदी ये नहीं थी, शरीर मेरा जो हड्डियों को भारत भारत दिखाने पे मजबूर हो गया था, उसमें अब मास चड़ चूँ, ये अविश्वस नहीं है, वे भी उसको जुटला सकता ह इसलिए मैंने कहा कि मैं आपको बता ही है, मैं कि ये क्या नभाव तो, बस एक बात, वो चन चन और वो बदबू, वो मेरे साथ चल ले लेगी, 24 गंटे, 24 गंटे, 24 गंटे, लेकिन सिर्फ मैंने जो बचन दिया था, कि मुझे आप तब ही बताएंगी, जब मैं आप से कहू तो मैं जब ही उनको बत बोलता था, तब ही वो मुझे बताती थी, मैं तरवत रूप मेरे साथ रहने लगी थी, लेकिन ये जो चम चम और ये जो बदबू थी, इसे में मेरा जीवन दूबर कर दिया था, मैं किसी भी साथपित प्रकार की साधनाओं को करने के लिए बचा झानी था, बहुत कष्ट होता था कि मैं नहीं कर पा रहा हूं, का कि हमेशा आप तामसिक साधनाओं को करने के लिए जवन निकाल देते हैं, इसे मेरा साधनाओं को करनी का अर्थ ये नहीं रहा कि मैं उसमे बच्ज जाओं, छे महीने का मैंने जो समय लिया था शुरुवात में छे महीने मैंने इनको उसे तरीके से अपने पास रखा और छे महीने के पश्चात जब मैंने ये भाव ना उठी कि अब मुझे इनको तरोहित कर चाहिए तो पीला दाएक तो बहुत था बहुत ज़्यादा पीला दाएक था क्योंकि आपने जिस चीज को इतने मुश्कियों से सिंद्ध करा हो जिसमें आपने अपना खून पसीना एक कर दिया हो उसको आप छोड़ने की हिमत नहीं बना सकते लोग अपना मैं नहीं छोड़ पाते हैं लोग अपना दजबर दसका घर दुकान नहीं छोड़ पाते हैं लोग अपनी कोलसी नहीं छोड़ पाते हैं ये कैसे छोड़ जाती जिससे इतने लाब थे इन्तो भीतर एक सपश्टता होती है साधा के अपनी साधनाओं को लेके वो मुली भीतर थी शुरूर से इसलिए मैंने कभी भी अपनी साधनाओं को अपने पर हावी नहीं होने दिया एक सीड़ी मातर बना के मैं इंपे चलता चला गया इसलिए मैं सभी अपने गुरूओं का फिबरेट भी रहा वो इस गहराई को जानते थे लोग पैसे के लिए साधनाओं को करने के लालश में आते हैं कोई जमें खोदने के लिए आ रहा है कोई पैसा बरसाने के लिए आ रहा है कोई पैसे की साधनाओं को यक्ष्णी की साधनाओं तुम सब को करने के लिए आ रहा है मिरे पास और कोई एक सादक अनतनात सिर्फ सादनाओं को करने के लिए आ रहा है सादनाओं से चाहिए भी नहीं सिर्फ सादनाओं करने जानना है मुझके पीछे के रहसे इसलिए उस परकार की सादनाओं को करने का आउसर प्राप्त हुआ और अच्छा मेने पश्चात जब बहुत कठनाई हुई इसको छोड़ने में क्योंकि आप साधनाओं और सिद्धियों की फेरे में पड़तो जाते हैं लेकिन इतना आसान नहीं है छोड़ना बहुत कठनाई इश्ट और गुरु करपास Сे कुछे में विधान था एक महने का उसी प्रकार का विधान था जिस प्रकार का अरजित करने का था चोड़ने का भी था बहुत कश्ट कारी था लेकिन कश्ट मुजव आनंद है वो और किसी चीज़ में नहीं है यह मेरे जीवन का एक मशीश सूतर है कि मैंने सदेव कष्ट को निमंतृत किया है अगर कोई एक कष्ट मेरे पास आने वाला होता है तो मैं हिर्दे खोल के उस कष्ट से बोलता हूँ कि सिर्फ एक नहीं जितने भी असंग के कष्ट आने है एक साथ आजाओ मैं जहाती चौड़ी खरके ख़ड़ा हूँ मैं इस सब कष्ट एक साथ चाहिए वर सब पीने को तियार हूँ ऐसी मेरी भावदशा स्लेव रही है और स्लेव रहेगी ये एक जीवन की बहुत अच्छी साद्ना बहुत अच्छी अंभव को मैंने आपके साथ साजा करा आशा करता हूँ कि आप इस पूरे अंभव की वीडियो में जो जो मैंने साद्कों के हितारत बता जाए वो वो अपने जीवन में सुधार करके अपने साधना कर जीवन को आगे बढ़ाएंगे और निवेदन है कि अगर वीडियो आप ठीक लगी हो तो मांच परने वाले लगी हो जानकरी परद लगी हो सब इस साद्कों के साथ इसको साजा करें लाइक करें, सबस्क्राइब करें जान बढ़ने से, बाटने से बढ़ता है आस तक मैं भी सब छुपा के रखा हुआ था लेकिन में कुछ खास है साद्कों की कारण मुझे ये सब ओपन करना पड़ रहा है क्योंकि चारों तरफ सिर्फ ब्रहम पहला रखा ब्रहम के बीच में अगर सत्यता परकट करते चले साद्क को फूश जागा रहेगा इस साद्राओं को आगे बढ़ाते रहे हैं भगवान भैरवनाथ आप सबे के जीवन में सुख, शांती, बुद्धी, मिवेक, समर्द्धी प्रदान करें आपके और आपके परिवार में सब उ शांती हो, सुख हो, आनन्द हो, मुक्ती हो, बुद्धी हो, विवेक मिले भगवान भैरव से प्रादना करता हूँ जय श्रीकाल भैरव उस सब की रॉंक्टे खड़े होगे उसको देखते ही उसका प्रियोग है मंतर के साथ जब मैं साद्कों को देता हूँ तो उस मंतर के साथ तो भी बताता हूँ कि आप उस दंड को पकड़के उस दंड को पकड़के ऐसे तीन बार उस मंतर का उच्चारान करके अगर आप अपने तीन बार उस स्थान पर ठोक दिया तो समझ लीजे 20, 20, 50, 50, 100, 100 किलोमेटर दूर तक उसके उच्चारन से और उस ठोक से पढ़ने वाली चोट उस धर्टी के भीतर ही नहीं उपर के भी शक्तियों को सफाय कर देते हैं